Top ten best anime to watch in January twenty twenty four। तो नए साल की शुरुआत तो हो ही चुकी है और साथ साथ इस साल के पहले महीने के अंदर ही हमको बहुत तगड़े तगड़े वाले एनिमे देखने को मिलने वाले हैं, जिनमें से बहुत सारे एनिमे का वेट तो मैं बहुत टाइम से कर रहा था। तो चलो बिना कोई टाइम गवाए चलते सीधा अपनी वीडियो की तरफ। तो आज के हमारे लिस्ट का पहला एनिमे है सोलो लेवलिंग। अब तक आपने बहुत सारे लोगों के मुंह से सोलो लेवलिंग का नाम तो एक बार तो सुन ही लिया होगा, क्योंकि इसकी जो मानवा है वो काफी ज्यादा फेमस है, इसलिए बहुत सारे फैंस लोग इसके एनिमे एडेप्टेशन का वेट कर रहे थे, जो कि हमको जल्दी देखने को मिलने वाला है। Number two Blue Exorcist season three. तो इस वाले एनिमे का वेट तो बहुत सारे फैंस लोग कर रहे थे, क्योंकि इस वाले एनिमे का जो सेकंड सीजन है उसको आके काफी ज्यादा टाइम हो चुका है और मुझे तो लगा भी नहीं था कि इस वाले एनिमे का मुझे सीजन थ्री देखने को मिलेगा, क्योंकि इसको आके काफी ज्यादा टाइम हो चुका है। लेकिन ये मेरा वन ऑफ the favourite एक शो है। अगर आपने अभी तक इसका सीजन वन और सीजन टू नहीं देखा है तो अभी भी आपके पास टाइम है इसके दोनों सीजन को खत्म करने का। Number three Mashle Magic and Muscle season two. तो अपने हैरी पॉटर और वन पंच मैन के कॉम्बो एनिमे का कमबैक भी फाइनली होने वाला है। इस वाले एनिमे का पहला सीजन तो मेरे लिए काफी ज्यादा एंटरटेनिंग था, क्योंकि इसके अंदर का जो अपना मेन प्रोटैगनिस्ट है मैश, ये बंदा लिटरली मेरे को साइतामा टाइप लगता है, क्योंकि ये दोनों बंदे एक टाइप से थोड़े से पागल भी है और ओवर पावर्ड भी। और हाँ, मैंने इस वाले एनिमे की मांगा पढ़ के रखी, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि सीजन टू के अंदर तो काफी ज्यादा बवाल होने वाला है। नंबर चार Classroom of the Elite season three. तो लास्ट साल की तरह इस साल भी अपने आयनो कोजी भैया फिर से हमारे दिमाग के घोड़े दौड़ाने आ चुके हैं। तो जब मैंने इस वाले एनिमे को शुरू करा था तब मुझे ये वाला एनिमे एक टाइप से हाई स्कूल एनिमे ही लग रहा था, लेकिन जैसी इसके पहले सीजन की एंडिंग आई तब मेरा दिमाग एकदम से हिल के रह गया और तभी से अपने आयनो कोजी भैया मेरे फेवरेट मैनिपुलेटर कैरेक्टर के लिस्ट में आते हैं। नंबर पांच मूनलाइट फैंटेसी सीजन टू। तो मैं इसी का एनिमे का बहुत बड़ा वाला फैन हूँ, इसलिए मैंने ज्यादातर इसी का एनिमे ऑलरेडी देख लिए होंगे, जिनमें से ही एक एनिमे है जो कि मुझे काफी ज्यादा अच्छा लगा था, क्योंकि इस वाले एनिमे के अंदर भी हमको एक ओवर पावर्ड मेन कैरेक्टर देखने को मिलता है। इस वाले एनिमे का पहला सीजन तो काफी ज्यादा बढ़िया था, अभी देखते हैं इसके सेकंड सीजन के अंदर हमको क्या क्या एडवेंचर देखने को मिलता है। Number six My Instant Death Ability. Eminence in Shadow के बाद में अभी हमें बहुत ही ज्यादा ओवर पावर्ड मेन कैरेक्टर वाला और एक एनिमे देखने को मिलने वाला है। इस वाले एनिमे की शुरुआत भी एक टिपिकल इसेकाई एनिमे की तरह ही होती है, लेकिन जैसे ही अपना मेन प्रोटैगनिस्ट दूसरी दुनिया के अंदर रिकनेक्ट होता है तब उसके पास में एक काफी ज्यादा बैडएस एबिलिटी आ जाती है, जिसकी वजह से अगर अपना मेन प्रोटैगनिस्ट किसी भी बंदे के बारे में सोचता है तो वो बंदा भाई जगह पर ही मर जाता है। तो अभी कैसा अपना मेन प्रोटैगनिस्ट उसकी इस वाले एबिलिटी का यूज करता है, अब ये तो हमें एनिमे देखने के बाद ही पता चलेगा। Number seven Frieren Beyond Journey's End. तो ये वाला एनिमे मैंने कुछ दिनों पहले ही देखा है, बल्कि मैंने भाई दो दिन के अंदर इस वाले एनिमे को खत्म कर दिया, क्योंकि भाई ये वाला एनिमे आपको काफी ज्यादा अच्छी फीलिंग देता है। इस वाले एनिमे की शुरुआत तो भाई टिपिकल इसेकाई एनिमे की एंडिंग से होती है। लाइक जैसे इसेकाई एनिमे के अंदर हीरोज की टीम भाई डीमन किंग को हराने के बाद में उनकी जर्नी जो है वो एक टाइप से खत्म हो जाती है। यहाँ पर इस वाले एनिमे के अंदर जो अपनी मेन प्रोटैगनिस्ट है वो भी हीरो की टीम के साथ में अपनी जर्नी को खत्म करती है, लेकिन ये तो रहती है एल्फ, इसलिए इसकी जो लाइफ रहती है वो काफी ज्यादा लॉन्ग रहती है और अपनी लॉन्ग रनिंग लाइफ की वजह से अपनी जो मेन प्रोटैगनिस्ट है वो फिर से एक जर्नी के ऊपर चली जाती है, जिसके अंदर वो इंसानों के लाइफ के बारे में बहुत कुछ चीजें सीखती है। आपको इस वाले एनिमे का प्लॉट तो काफी ज्यादा बोरिंग लग रहा होगा, लेकिन जैसे आप इस वाले एनिमे का पहला एपिसोड देखते हो तभी से ये वाला एनिमे आपको काफी ज्यादा टाइम तक एंगेज करके रखता है। तो अगर आपने अभी तक इस वाले एनिमे को ट्राई नहीं करा है तो एक बार इसको जरूर ट्राई करना, क्योंकि आप इस वाले एनिमे को देखने के बाद में बिल्कुल भी रिग्रेट नहीं करोगे, क्योंकि इस वाले एनिमे के जो फीलिंग है, इसके अंदर की जो सीनरीज है, वो सब चीजें देख के आपको एकदम से मजा ही आ जाएगा। Number eight, Monster from Eiichiro Oda. तो वन पीस के जो क्रिएटर है इचिरो ओडा, उनका ही सेकंड एनिमे हमको जल्दी देखने को मिलने वाला है। मॉन्स्टर ये वाली स्टोरी है वन पीस के एक काफी ज्यादा फेमस कैरेक्टर के बारे में, जो कि है रियूमा। रियूमा को वन पीस के अंदर स्वॉर्ड गॉड भी बोला जाता है, उसी के ऊपर ये पूरी की पूरी सीरीज बनने वाली है। ओडा सेंसे ने मॉन्स्टर की मांगा को वन पीस के पहले लिखा था, इसलिए वो काफी ज्यादा शॉर्ट है। उसके बाद में उनने वन पीस के ऊपर भी काम करा था, इसी वजह से इस वाले एनिमे के अंदर हमको काफी ज्यादा कम एपिसोड देखने को मिलेंगे। शायद से ऐसा हो सकता है कि भाई एक ही एपिसोड आए, क्योंकि ये जो एनिमे है वो वन शॉट मांगा के ऊपर बन रहा है। नंबर नाइन, वन पीस का एगहेड आर्क। तो इस साल भी वन पीस बिना कोई ब्रेक लिए सीधा चलते ही जाने वाला है और नए साल की शुरुआत से हमको वन पीस के एगहेड आर्क के एपिसोड देखने को मिलेंगे। बोलने को तो एगहेड आर्क काफी ज्यादा छोटा है, लेकिन इस वाले आर्क के अंदर इतने बड़े बड़े वाले रिवील्स हुए हैं और साथ ही में इस वाले आर्क के अंदर हमको काफी बड़ी बड़ी वाली फाइट्स देखने को मिलने वाली है, इसलिए मैं तो एगहेड आर्क के लिए काफी ज्यादा एक्साइटेड हूँ। Number ten, the unwanted undead adventure. तो ये वाला एनिमे भी एक इसी का एनिमे होने वाला है और जब मैंने इस वाले एनिमे का ट्रेलर देखा तभी से मेरे को पता चल गया कि ये वाला एनिमे भी काफी ज्यादा बढ़िया जाने वाला है, क्योंकि एक तो फैंटेसी वर्ल्ड जिसके अंदर अपना जो मेन प्रोटैगनिस्ट है वो काफी ज्यादा ओवर पावर्ड रहेगा, तो काफी ज्यादा एक्शन और थोड़ी बहुत कॉमेडी हमको इस वाले एनिमे के अंदर देखने को ही मिलेगी। तो चलो गाइस, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वाला वीडियो पसंद आ गया होगा तो इस वीडियो को लाइक कर देना, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट किसी वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।